अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्रिकेट वर्ल्ड से कुछ अपडेट है। अपडेट से पहले मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूं। एक स्टूडेंट है, बेकार स्टूडेंट, वो अपनी लाइन से भटक गया है, उसकी थोड़ा क्लास लेना चाहता हूं।
है। अच्छा, पाकिस्तान हार गया, जिसने ज्यादा रन किए हैं उसकी तारीफ करनी है। हाँ तुम जीतो या हारो, हमें तुमसे प्यार है, यही कहना है। नहीं पता क्या, मेरा ना बांग्लादेश में एक दोस्त था, वो कहता था यार बांग्लादेश मैच हार गई है लेकिन शाकिब ने रन किए हैं, तमीम ने रन किए हैं।
वाह क्या एक्टिंग कर रहा है, वाह क्या एक्टिंग कर
क्यों बे ओवर एक्टिंग करता है साला, ओवर एक्टिंग की औलाद। तेरे को बराबर होता नहीं क्या बोलने को? चले एक काम कर, दो सौ रुपए दे और पचास रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह।
पाकिस्तानी अवाम से बात कर रहा हूँ। अनफॉर्चुनेटली हमारे पाकिस्तान में जो डड्डू फैंस है ना, वो इस टाइम कह रहे होंगे और यार बाबर ने रन्स किए हैं।
अच्छा।
प्यारे बच्चों, जो कुछ करना था कर लो, अब्बू आ रहे हैं।
Come on, you fast bowler rascals, together.
मजा नहीं आ रहा।
दोस्तों आपने इसकी बातें तो सुन ली होगी। ये वो आदमी है, इसको पैसों का लॉलीपॉप दो और ये गंदी मक्खी बन के वहां पर लॉलीपॉप चूसने लग जाता है। इसको शर्म नहीं आती। अब बाबर आजम पे ब्लेम डाल रहा है, बाकी 11 के 11 प्लेयर क्या आम चूसने आए थे वहां पर या आम की गुठलियां गिनने आए थे वहां पर? वर्ल्ड कप से मैं देख रहा हूं बाबर आजम के पीछे हाथ धोकर पड़े हुए हैं। हाथ धोकर बोलना एक छोटा लफ्ज है, ये नहा धोकर पड़े हुए हैं क्योंकि ये गंदे लोग हैं, इनकी गंदी झलक रही है इन लोगों से, इनके मुंह से झलक रही है। कल को अगर इसको थोड़ी सी हो गई ना, ये भी बाबर आजम पे कसूर डालेगा कि बाबर आजम की वजह से कब है, क्योंकि मैं उसके बारे में बोल रहा था, अब बाबर आजम आके मेरे तोड़े। एक बंदे पे आप कैसे सारा ब्लेम डाल सकते हैं? ऐसा फिर करो, सिर्फ और सिर्फ बाबर आजम को ही खिलाओ, बाकी टीम का मतलब क्या होता है? टीम का मतलब होता है यूनाइटेड, सबके सब अच्छी परफॉर्मेंस दें। ऐसा करो फिर बाबर आजम को ही भेज दो मैदान में खेलने के लिए, और बाबर आजम को सब टीम की सैलरी दो, और बाबर आजम को मैनेजमेंट बनाओ, बाबर आजम को हर कुछ बनाओ। अगर वो फिर ना करे फिर आप उस पर ब्लेम करो, फिर बाकी क्या लेने आए हैं टीम के अंदर? इससे जाहिल इंसान, इससे बड़ा जोक शायद आपको कभी किसी और कंट्री में देखने को ना ही मिले। ये सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तानी ही कर सकते हैं। बाबर आजम के बारे में इतनी इतनी बुरी बातें कर रहे हैं ये लोग। बाबर आजम इतनी ज्यादा परफॉर्मेंस दे रहे हैं, फिर उसके खिलाफ इतनी बुरी बुरी बातें कर रहे हैं। कुछ तो शर्म कर ले, कुछ व्यू के लिए बाबर आजम के इतने खिलाफ हो जाते हैं ये लोग, थोड़े से पैसे की खातिर इतने खिलाफ हो जाते हैं ये लोग। बाबर आजम ने कितना कुछ अचीव किया है पाकिस्तान के लिए, वर्ल्ड का बेस्ट बैट्समैन है पाकिस्तान के लिए। T20 में बाबर आजम नंबर वन, टेस्ट में बाबर आजम नंबर वन रहे, ओडीआई में बाबर आजम नंबर वन। और क्या चाहिए बाबर आजम से? क्या बाबर आजम की जान लेना चाहते हो आप लोग? बाबर आजम का सेकंड T20 में भी फिफ्टी थी, फर्स्ट T20 में भी 50 थी। अब भी इन लोगों को तकलीफ है बाबर आजम से कि मैच नहीं फिनिश करके आए। विराट कोहली का आपने हर इंटरव्यू में सुना होगा, जब मैन ऑफ द मैच मिलता है विराट कोहली को, वो सबसे पहले एक बात जरूर करता है। विराट कोहली का कहना था कि पूरी टीम मेरे अराउंड खेलती है, जिस वजह से हम मैच ये जीत गए। बाबर आजम का भी तो वैसे ही रोल है जैसे विराट कोहली अपनी टीम में रोल अदा कर रहे होते हैं, कोई वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तो नहीं खेल रहे होते। माना कि बाबर आजम फिनिश नहीं करके आते जितने विराट कोहली ने फिनिश किए, लेकिन विराट कोहली का कितना लॉन्ग पीरियड है, बाबर आजम का तो वैसे नहीं है। बाबर आजम को भी तो आप टाइम दो ना। बाबर आजम का पहले कितना लो स्ट्राइक रेट था, लेकिन अब कितना इंप्रूवमेंट लेके आए अपने स्ट्राइक रेट में। दोस्तों इन पर बात करना भी फजूल है, मैं अपना टाइम ही जाया कर रहा हूं इन पर बात करके, लेकिन आप लोगों को बताना भी जरूरी था। सेकंड अपडेट यह है कि मोहम्मद हफीज अड़ गए हैं पाकिस्तानी क्रिकेट के सामने। पाकिस्तानी टीम के बीच और मोहम्मद हफीज के बीच एक नई जंग स्टार्ट हो गई है। मोहम्मद हफीज एग्री नहीं हो रही है पाकिस्तान के टीम के प्लेयर कोई भी बाहर कोई लीग खेलने जाए। पाकिस्तान टीम की तरफ से कॉन्ट्रैक्ट भी कर लिया कुछ प्लेयर में, जिसमें शाहीन शाह अफरीदी, शादाब खान, आजम खान, वसीम जूनियर ये दुबई की लीग खेलने के लिए जाना चाहते हैं, लेकिन मोहम्मद हफीज इस पर एग्री नहीं हो रहे, क्लियरेंस नहीं दे रहे। क्यों? इसकी वजह है सिर्फ और सिर्फ परफॉर्मेंस। इन लोगों की परफॉर्मेंस पाकिस्तानी टीम के अंदर जीरो है। इसका कहना है कि जब ये पाकिस्तानी टीम में खेलते हैं तो एक यूनाइटेड होकर नहीं खेलते, जान अपनी नहीं लगाते, लीग में ये अपना पूरा जोर लगाते हैं, वहां पर अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे होते हैं। पाकिस्तानी टीम में आकर इनको पता नहीं क्या हो जाता है। दोस्तों एक और नमूना है, मीडिया पर बैठकर बाबर आजम के खिलाफ बातें कर रहा है। उसका कहना है कि जितनी गेंदें बाबर आजम T20 में खेल जाता है ना, इतना कोई और बैट्समैन खेलता तो वो सौ कर जाता। मुझे तो नहीं लगा अभी तक कोई सौ करके गया हो। पाकिस्तान टीम में 11 प्लेयर है, 11 प्लेयर में से उसमें से किसी प्लेयर को आपने देखा है कि बाबर आजम जितनी गेंदें खेला हो और वो सौ करके गया हो? दो T20 मैच हो गए हैं, उसमें सिर्फ और सिर्फ बाबर आजम की परफॉर्मेंस अच्छी है, सेकंड में फखर जमान ने कुछ अच्छी बैटिंग की है, लेकिन इसके अलावा आप किसकी बैटिंग पर इतने बड़े दावे कर रहे हो जो 33 गेंदों पर सौ कर जाए, जो 40 गेंदों पर सौ कर जाए? आपको कोई लगता है फखर जमान के अलावा? जिन बैट्समैन के बारे में ये बातें कर रहा है ना, वो नमूने तो ऐसे नमूने निकले, उनको पावर हिटिंग के तौर पर लेकर गए थे T20 में। मैं बात कर रहा हूं आजम खान की और चाचा इफ्तिखार की। उन लोगों से छक्के ही नहीं लग रहे। छक्के कौन मार रहा है? फखर जमान और बाबर आजम। इनके अलावा किसी से हिटिंग ही नहीं हो रही। दूसरी तरफ ऑस्ट्रेलिया के ग्रेट बैट्समैन एरन फिंच, वो T20 से भी रिटायर हो गए हैं। T20 में फिंच की परफॉर्मेंस 387 मैच के लिए 11,000 प्लस रन बनाए, 33 का एवरेज था, स्ट्राइक रेट था 138, 8 सेंचुरी और 77 50 थी। बाबर आजम की आप परफॉर्मेंस चेक करें, 21 man of the match, 20 times Pakistan win, 10 time Babar Azam finish match as opener, also 10 T20 100 by Babar Azam, most by a Pakistani and second most internationally. ये बाबर आजम की कुछ स्क्रीनशॉट मैंने लेकर रखे हैं, ये भी आप देख सकते हैं। इसमें बाबर आजम पाकिस्तान की तरफ से ग्रेट बैट्समैन है, दुनिया में उसका नाम है, दुनिया के बेस्ट प्लेयर में उनका नाम शामिल हो रहा है, लेकिन पाकिस्तानियों को ये प्लेयर रास ही नहीं है। अहमद शहजाद का इंटरव्यू तो आप लोगों ने सुना होगा, जिसमें अहमद शहजाद का कहना था कि मेरी सबसे बड़ी गलती है जिंदगी की कि मैं क्वेटा की तरफ से खेला, मुझे क्वेटा की तरफ से नहीं खेलना चाहिए था। इस पर क्वेटा ने भी रिस्पॉन्स करते हुए कहा, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिस पर सरफराज अहमद ने इसका रिप्लाई किया। सरफराज अहमद का कहना था कोई भी क्रिकेटर है उसको मीडिया पर बैठकर ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए, उसको सिर्फ और सिर्फ अगर वो क्रिकेट खेलना चाहता है सिर्फ और सिर्फ क्रिकेट पर ही फोकस करना चाहिए, ना कर मीडिया पर ऐसी बातें करनी चाहिए आकर। और ये बात सही है सरफराज अहमद की, आपने कभी भी नहीं देखा होगा सरफराज अहमद मीडिया पर बैठकर ऐसे शो कर रहा हो, ऐसे किसी के खिलाफ बात कर रहा हो।
रही मेरी बात देखें, ये पार्ट ऑफ गेम है, कभी इंसान खेलता है कभी नहीं खेलता है, तो आप इससे जितना मोटिवेट रहेंगे उतना आपके लिए अच्छा है। पहली बात तो ये मैसेज है कि प्लेयर को हमेशा जब तक क्रिकेट खेल रहा है ना, खामोशी रह के क्रिकेट खेलनी चाहिए। जितना आप जितना कम बोलेंगे उतना आपको जितना कम बोलेंगे उतना आपको फ़ायदा होगा। अपने क्रिकेट पे फोकस रखें जब तक आप क्रिकेट खेल रहे हैं, और अगर आपने ये तहैया कर लिया है कि आपने क्रिकेट खेलनी है तो अपना सारा फोकस क्रिकेट पे रखें, मेहनत करते रहें। मेहनत का रिवॉर्ड कभी ना कभी ज़रूर मिलेगा, किसी को जल्दी मिल जाता है, किसी को देर में मिलता है, लेकिन मिलता ज़रूर है। तो मेरा।
आईसीसी की रैंकिंग में बाबर आजम फिर से नंबर वन ही है, सेकंड पर गिल, फिर Virat Kohli, Rohit Sharma, David Warner, Daryl Mitchell. Babar Azam ने दो मरतबा क्रिकेट ऑफ द ईयर का अवार्ड जीता है 2021 में, 2022 में, जबकि विराट कोहली और एबी डिविलियर ऐसे प्लेयर है जिसने तीन दफा जीता है ये अवार्ड। बाबर आजम तीसरे नंबर पर है टी ट्वेंटी में ज्यादा रन बनाने की दौड़ में। इससे पहले हैं रोहित शर्मा और विराट कोहली, जिनकी आप इनिंग्स आप चेक कर सकते हैं। इसमें 141 रोहित शर्मा ने इनिंग खेली है और 107 विराट कोहली ने, जबकि बाबर आजम की 99 इनिंग में 3500 प्लस रन है। इतने रन तो गुप्टिल के भी नहीं है, जो एक ग्रेट हिटर था न्यूजीलैंड की तरफ से। आईसीसी की तरफ से टेस्ट रैंकिंग में न्यूजीलैंड के प्लेयर केन विलियमसन सेकंड पर जे रूट, तीसरे पर स्मिथ, फिर Labuschagne, Daryl Mitchell, Virat Kohli, Harry Brook, Babar Azam आठवें नंबर पर पहुंच गए हैं, फिर उस्मान ख्वाजा, फिर रोहित शर्मा। बाबर आजम की मीडिया पर यह वीडियो बहुत वायरल हो रही है, जिसमें पावर हिटिंग की प्रैक्टिस करते हुए सईद अजमल को गेंद लग गई।